तो हेलो एव्रिवन कैसे आप सब लोग दोस्तो किसीने बड़े कमाल की बात कही है कि अपनी मनजिल को भुला के जिया तो क्या जिया दम है तो अपनी मनजिल को पाके दिखा और कामयाभी की लिख दे अपनी दास्ता अपने खून से और फिर बोल उस किसमत को कि दम है तो यहां पर आपको on passive related बहुत सारी वीडियो बहुत ही fantastic वीडियो आपको यहां पे मिलती रहती है तो आज यह special वीडियो में आपको क्यों बना रहा हूं बहुत ही emergency में यह वीडियो बना रहा हूं मैं और आप सब लोगों के लिए जानना बहुत जादा जरूरी है बहुत सारे को बहुत जादा excitement की अंदर इधर सो दर वीडियो देखना है लेकिन को कोई भी वीडियो नहीं मिल रही है कि हम foundership में registration कैसे करें जी हां अपना हम foundership में registration कैसे करें तो इस वीडियो के अंदर मैं आज आपको बताने वाला हूं कि अगर आप founder नहीं है अभी तक आप founder नहीं बने है on passive के अंदर और आप एक founder बना चाहते if you want to become a founder in on passive then what will you do आप क्या करेंगे उसके लिए आपको simple process क्या करना है आपको सबसे पहले एक link मैंने description के अंदर दी होई है सबसे पहले आपको उस link पे जा करके click करना यह बहुत ही simple process है अगर आपको founder बनना है तो अगर आपने on passive के बारे में पूरी जानकारी ले ली है अगर आपके सपने बढ़े हैं और आप foundership पूरी तरीके से हमेशा हमेशा के लिए close हो जाएगी closing के लिए बस हमारे पास दो भी दिन बचे हुए है और इस दो दिन के अंदर अंदर आपको सिर्फ एक ही decision लेना है कि मुझे founder बनना है अब इस founder को बनने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि description box के अंदर link है उ enter password and select country and phone number यह आपको 36 यह आपको 6 चीज़ें आपको भरनी है इस form के अंदर जैसे ही आप यह चीज़ें फॉर्म के अंदर भरके आप register पर क्लिक करते हो आपका foundership के अंदर registration पूरी तरीके से clear हो जाता है जैसे ही आपका यह registration क्लियर होता है आपने अपने email ID जो भरी हुई है और आपने पास़ड़ बनाया हुआ है इस form के अंदर आपने email ID जो डाली हुई है एपना password जो बनाया हुआ है उस email ID और पासवर्ड से अब आपको जाना है अपनी O Founder की वेबसाइट के उपर जी हाँ कहा जाना है O Founder की वेबसाइट के उपर जाना है O Founder की वेबसाइट के उपर जैसे ही आप जाएंगे वहाँ पर आपको पहला पेज मिलेगा आपको जो आपको 97 डॉलर पे करना है जी हाँ 97 डॉलर पे करना है उसका आपको option वहाँ पे मिलेगा जैसे आप 97 डॉलर वहाँ पे कर देते हैं उसके बाद आपकी जो foundership की जो position है वो पूरी तरीके से lock हो जाती है और आप यहाँ पर एक permanent founder बन जाती है permanent founder बनने के लिए सबसे पहले आपको यही करना है कि आपके पास 97 डॉलर यानि की 8,900 रुपे आपके जेब के अंदर होने चाहिए आपके pocket के अंदर होने चाहिए यह आपका पहला खर्चा लगेगा जी हाँ जैसे ही आप foundership बन जाते हैं आप foundership के अंदर आ जाते हैं आपकी founders foundership close हो जाती है आपकी lock हो जाती है आप यहाँ पे निश्चित रूप से पूरी तरीके से foundership में आ गए हैं अब आपको वो सारे के सारे benefits मिलने वाले हैं जो on passive company हम सब लोगों को देने वाली है अब जब आप foundership में पूरी तरीके से एंटर हो जाते हैं और आप अपनी फिर स लॉग इन करेंगे उस पे एक OTP कह सकते हैं उसको एक code कह सकते हैं हमेचाए code जाएगा और जैसी वो code जाएगा उसके बाद ही आप अपनी co-founder की website के अंदर आप enter हो पाएंगे वहां पर आपको एक काम और करना पड़ेगा कि आपको अपने digital signature करने पड़ेंगे एक agreement form आता है उस agreement form पर आपको अपने signature करने पड़ेंगे कि आपको on passive के proud founder बन चुके हैं क्योंकि एस मुफारे सरके भी उसके अंदर signature होते हैं और आपको भी अपने signature करने पड़ेंगे जितने भी term and conditions हैं उसको आपने accept किया है इस बाद का आपको signature करना पड़ेगा और जैसे आप signature कर देते हैं आपकी foundership पूरी तरीके से close हो जाती है आप foundership के अंदर आ जाते हैं और आपकी foundership पूरी तरीके से lock हो जाती है तो इस तरीके से आप यहाँ पर इस दी गई link पर आप जा करके अपनी foundership ले सकते हैं बहुत ही easy है कोई भी इसके अंदर complication वाली कोई form निकल के आएगा और उस form में आपको 6 चीज़े मिलेंगी आपका first name, last name, email id, password और आपका country कौन सा है और phone number यह आपको इसके अंदर fill करना है email id, जिस email id से आप अपनी o founder की website को I mean o founder की जो position है आप उसको log कर रहे हैं आपकी email id होनी चाहिए और यह email id जो होती है यह आपका सब कुछ है इसका password बहुत ही strong होना चाहिए जिससे की कोई भी वेक्टिर्स को hack ना कर सके तो यह 6 चीज़े डालने के बाद में आपके पास registration का जो option आता है उसके आप क्लिक करेंगे उसके बाद क्लिक करके अपके पास हो जाएगा आपको registration हो जाएगा जो अपने email id को भरा था इसके अंदर form के अंदर और आपने जो password को भरा था, उस password को आपको डालना है www.ofounders.net पर पर आपको डालना है और जैसे आप डालते हैं वहां पर आपको पे करने के लिए बोला जाएगा कि आपको 97 डॉलर 8 900 रुपए आपको वहां पे पे करना है और जैसी आप 8 900 रुपए करते हैं आपकी foundership permanently वहाँ पे आपकी log हो जाती है आप on passive के अंदर founder बन जाती हैं उसके बाद आपको एक agreement form निगल के आता है NDA signature के लिए उस NDA signature में आपको अपने digital signature करने पड़ेंगे जिससे की उसकी term and condition है वो आपको पूजी तरीके से accepted है आप उसके अंदर जितनी भी term and condition है on passive की वो सारी के सारी accepted है आप उस सारी नियम और कानूनों को जितने भी नियम शर्ते हैं उसको आप सुईकार करते हो इसके लिए आप से एक signature कराया जाता है और जैसी आप signature करते हैं आप on passive के अंदर एक proud founder बन जाते हैं तो दोस्तों आज हमारे पास के वाद दो ही दिन का समय है 22 तारीक को इसकी foundership हमेसा के लिए close हो जाएगी यानि कि कभी भी ये foundership आपको दुबारा लेने का मौका नहीं मिलेगा कभी भी life में मौका नहीं मिलेगा और यही एक ऐसी चीज है जहां पर आपको unlimited income आ सकती है क्योंकि आने वाले टाइम के अंदर on passive blockchain में जाने वाली है और blockchain में जाने के बाद में होगा क्या कि यहां से income तब तक आएगी जब तक इस दुनिया के अंदर internet चलता रहेगा तो यह पीड़ी दर पीड़ी income आने वाली है और बहुत बड़ी income आने वाली है इसलिए आपको founder बनना बहुत जादा जरूरी है तो founder बनने की पूरी की पूरी process मैंने आपको बता दी है अगर आप founder नहीं बनते हैं कोई doubt रहता है तो 100% आप आने वाले time के अंदर ओन पैसे के जो product है digital product है उसके आप customer 100% बनने ही वाले हो चाहे वो आप ओचाट का इस्तमाल करना ओओ mail का इस्तमाल करना ओओ connect का इस्तमाल करना ओओ blast का इस्तमाल करना या ओओ traffic का इस्तमाल करना आप on passive के भी आपको इस्तिमाल करना पड़ेगा, आपकी मजबूरी होगी, क्योंकि उसमें एक advanced technology वाले product आने वाले हैं, तो इसलिए अगर आपको इससे बहुत बड़ा benefit चाहिए, आप चाहते हैं कि 200 countries से मेरे पास एक बहुत बड़ी revenue आए, तो यहां से आपको तही revenue आ सकती जब आप on passive के अंदर founder बनने वाले हैं, तो founder बनने की पूरी की पूरी जो process है, वो मैं आपको बता दी है, अब इस दो दिन के अंदर एक बहुत बड़ा जलजला आने वाला है, बहुत बड़ा तूफान आने वाला है, कि मुझे foundership चाहिए, मुझे foundership चाहिए, अब बहुत और ऐसे लोग आने वाले हैं, इस on passive के अंदर, जो वास्तम में अपने सफनों को लेकर के बहुत ही ज़्याता serious है, और on passive को लेकर के और आने वाली जो technology है, उसको लेकर के बहुत ज़्याता serious है वही लोग इसमे आने वाले हैं, फालतों लोगों की यहाँपे कोई भी ज़र होते हैं इससे जादा ओन पैसिप को फाउंडर्स बनाने की कोई भी जरूवत नहीं इसलिए 22 तारीप को यह फाउंडर्स पूरी तरीके से क्लोज की जा रही है अगर आपको भी कोई डाउट है तो भी आप फॉन करके मुझसे पोच सकते हैं डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने नमर दे रखा है आप मुझे उस पर कॉल कर सकते हैं और ओन पैसिप के बारे में डिटेल्स में जानकारी आप ले सकते हैं कि यह इंकम कहा से देगी और बहुत सारी वीडियोस मेरे चैनल के उपर जा चुकी है ओन पैसिप इंकम कहां से देगी ओन पैसिप क्या है इसके डिजिटल प्रोड़क्त क्या है हमें फाउंडर बनना क्यों चाहिए हमें फाउंडर बनने से क्या फायते हैं ऐसे बहुत सारे सवालों के सबसे बैस्ट डिसीजन होगा इसकी बाद आपको किसी भी कंपनी में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी यहां पर आपको आईगी एक रेजिटल इंकम और एक पैसिव इंकम लाइफ टैम इंकम आईगी और यह तब तक इस दुनिया के अंधर इंटरनेट बना रहेगा ओक इस पूरी वीडियो को देखनेके बाद में अब आपको कोई वी डाओट नहीं रहोगा ओको कोई भी नहीं रोख सकता कि founder बनने के लिए मुझे गहाँ पर जाना है बस आपको लिंक होल नहीं है डिस्करप्शन में जाना है बहाँ जाकर करके आपका सारा का सारा सारा सॉलीशन मवजूद है ओके थैंक्यू सो मच है विनाइस टे मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ अब इतनी देख लिया थोड़ा और देख लो बहुत जरूरी इंपोर्टन मेसिज है और वो यह है कि अगर इस वीडियो का अगला भाग भी आप चाहते हो कि मैं लाओ तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताओ और इस वीडियो का कौन सा हिस्सा आपको सबसे ज़्य चीए मुझे सौ जिसने भी वीडियो देखने के बाद सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया तो समझे ले ना जग्गा नाम है हमां सपने में आते हैं ठेक हिला है बंकर चले तुर्ट